जो लक्ष्य में खो गया समझो वो सफल हो गया, समझो वो सफल हो गया। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आइए आज हम लोग अपने टीईटी के एग्जाम के, cgtet के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंग्लिश का एक और वीडियो सेशन यहाँ पे कवर करते हैं और इसमें कुछ और नई चीज़ों को हम लोग जानने समझने का प्रयास करते हैं। चलिए बिना किसी डिले के हम लोग अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है आज का हमारा ये पहला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे choose the part of the sentence which is incorrect. यहाँ पे देखिए इस प्रकार से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं। इसमें देखिए एक ही सेंटेंस हम लोगों को गिवन है और इस सेंटेंस को अलग-अलग पार्ट में ब्रेक करके आपसे पूछा गया। ठीक है, जरा ध्यान दीजिए, इसमें ये पार्ट नंबर ए है। यदि इस पार्ट में एरर है तो आपका आंसर होगा ए, यदि न्यू फिल्म में एरर है तो हमारा आंसर होगा बी, यदि इज रियली वर्थ में एरर है तो हमारा आंसर होता है सी, और यदि टू बी सीन में एरर है तो हमारा आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो इस तरीके से इस क्वेश्चन में हम लोगों को क्या बताना है, हम लोगों को बताना है कि इसमें वो कौन सा पार्ट है जो इनकरेक्ट है, जिसमें ग्रामर की गलती है। ठीक है, अब आ जाइए यहाँ पे हम आपको बताते चले। देखिए हिज न्यू फिल्म इज, अब देखिए फिल्म क्या होता है तो ये होता है सिंगुलर, इसलिए ये वर्ब सिंगुलर है, सही है। ठीक है, रियली वर्थ, अब ये जो वर्थ होता है, वर्थ के बाद ये जो वर्थ होता है, इस वर्थ के बाद यदि कोई भी वर्ब आए तो उसको रखते हैं हम लोग आईएनजी फॉर्म में। किस में रखते हैं? उसके आईएनजी फॉर्म में रखते हैं, फोर्थ फॉर्म में रखते हैं। ठीक है, बात समझ में आई। ये किसका कॉन्सेप्ट है भाई? तो ये कॉन्सेप्ट है जीरंड का। किसका कॉन्सेप्ट है? तो ये कहाँ से आया? ये आया जीरंड से। ये किसका कॉन्सेप्ट है? ये जीरंड का कॉन्सेप्ट है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे टू बी सीन का प्रयोग नहीं होगा, टू बी सीन का प्रयोग नहीं होगा। इसके स्थान पे हमारा करेक्ट आंसर क्या होता है? तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा सीइंग। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, तो एरर हमें किस पार्ट में मिला? ऑप्शन नंबर डी में। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या बनेगा? हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, हमारा आंसर क्या बनेगा? Option number four. नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। अगले इस क्वेश्चन में देखिए select the appropriate modal for the expression given. यहाँ पे एक सेंटेंस आपको गिवन है, when dash we expect you question mark. ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, इसमें यहाँ पे हमें ब्रैकेट में इंस्ट्रक्शन गिवन है, हमें क्या दिखाना है? पॉसिबिलिटी को दिखाना है। अब जरा आ जाइए, विल का प्रयोग पॉसिबिलिटी के लिए होता है क्या? नहीं होता, तो ये कैंसिल हो गया। डेयर का प्रयोग होता है हिम्मत या साहस दिखाने के लिए, तो ये भी कैंसिल हो गया।
ये देखिए हैज़ हैव हैड के साथ टू का प्रयोग किया जाता है किसी कंपल्सन को दिखाने के लिए। किसको? किसी कंपल्सन को दिखाने के लिए। अब यहाँ पे पॉसिबिलिटी दिखानी है, कंपल्सन दिखाना नहीं है, तो ये भी कैंसिल हो गया। और आप बचपन से जानते हैं कि मे माइट का प्रयोग हम लोग करते हैं पॉसिबिलिटी को एक्सप्रेस करने के लिए, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा एक ही ऑप्शन है जो हमारा आंसर हो सकता है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन में देखिए, अगले क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन क्या है, select the correct option phrasal verb. मतलब नीचे जो भी ऑप्शन में दिया गया है ये सारे के सारे क्या हैं, तो ये सारे के सारे हमारे फ्रेजल वर्ब, ठीक है। तो हमें करेक्ट फ्रेजल वर्ब को पिक करना है, चुनना है, सेलेक्ट करना है फॉर द अंडरलाइंड वर्ड। यानी कि यहाँ पे ये जो अंडरलाइंड वर्ड है पूरे सेंटेंस से हमें कोई मतलब नहीं है। अब इसके लिए हम सबों को आना चाहिए फ्रेजल वर्ब का मीनिंग। क्या आना चाहिए? फ्रेजल वर्ब का मीनिंग हम सबों को आना चाहिए। आ जाइए यहाँ पे चलें, चलते हैं सबसे पहले फ्रेजल वर्ब के मीनिंग की तरफ। तो हमें वो फ्रेजल वर्ब चुनना होगा जिसका मीनिंग रिस्पेक्ट होगा या जिसमें रिस्पेक्ट का सेंस इंक्लूड होगा, ठीक है। आ जाइए पे बैक। पे बैक क्या होता है भाई? जैसे मान लीजिए हम लोग इंश्योरेंस में या एफडी वगैरह में पैसा जमा करके रखते हैं और कुछ समय के बाद वो पैसा हमें वापस मिलता है लाभ सहित, ठीक है। तो इस तरीके से उसका वापस मिलना, किसी पैसे का वापस मिलना, ठीक है। या कोई आपको पैसा दिया हो, ठीक है, आपने किसी को पैसा दिया हो, उधार दिया हो और बदले में उसने डेट दिया हो कि भाई इस डेट को हम आपको ये पैसा देंगे, तो उससे पैसा वापस लेना, इसको कहते हैं हम लोग पे बैक, यानी कि धन की वापसी, पैसे की वापसी, ठीक है। आज ये जेस्ट फॉर, जेस्ट क्या होता है भाई? जेस्ट होता है खुशी, खुशी एवं उमंग के कारण आपके अंदर जो उत्साह होता है, खुशी एवं उमंग के कारण आपका जो उत्साह होता है, इसको हम लोग कहते हैं जेस्ट। क्या कहते हैं? जेस्ट। जेस्ट का मतलब क्या हो गया? तो ये हो गया उत्साह। ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा उत्साह, ठीक है। पे बैक क्या हो गया भाई? तो ये होता है धन वापसी। ये क्या होता है? ये होता है धन वापसी, धन वापसी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेक ओवर क्या होता है? तो ये होता है सुधारना। ये क्या होता है? ये होता है सुधारना। अब सुधारना किस प्रकार से? इंप्रूव करना, ठीक है, अलंकृत करना, सुधारना, या कह सकते हैं इसको अलंकृत करना। क्या कहते हैं? अलंकृत करना, अलंकृत करना। मतलब जरा ध्यान दीजिए, विशेष रूप से महिलाएं इसका खूब यूज़ करती हैं, या हम लोग अपने घर में कोई पार्टी वगैरह हो, ठीक है, जैसे दिवाली आने वाला है, तो दिवाली के मौके पे हम सब लोग क्या करते हैं, अपने घर को खूब सजाते हैं, संवारते हैं। तो इस प्रकार से किसी भी व्यक्ति को या वस्तु को सजाना संवारना हो तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं मेक ओवर, ठीक है। Look up to, look up to का मतलब होता है किसी को रिस्पेक्ट से देखना या किसी को रिस्पेक्ट देना।
रिस्पेक्ट से देखना या रिस्पेक्ट से या किसी को रिस्पेक्ट देना, ठीक है, ये इसका मीनिंग होता है। अब आ जाइए सीधा, हमें किससे मतलब था, इस अंडरलाइन किए हुए पार्ट से। तो ये जो रिस्पेक्ट का सेंस है वो किस में दिख रहा है, हमें दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी में। तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है choose the correct meaning of the underlined word. यहाँ जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है इसका हमें करेक्ट मीनिंग चाहिए। अब देखिए ये है क्या, एवरी विच वे, इसका मतलब क्या होता है, सबका अपना अपना अलग अलग ओपिनियन होना, ठीक है। Every one is free to to do something different thing, ठीक है। जैसे लोकतंत्र में हम सब लोग अपने अपने विचार को व्यक्त करने के लिए आज़ाद हैं, ठीक है। तो हमें कोई भी चीज़ अगर अच्छा लगता है तो हम उसकी तारीफ़ कर सकते हैं, कोई चीज़ हमें बुरा लगता है तो हम उसकी निंदा कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा कहीं कोई मनाही नहीं है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। तो इन द सेम वे अलग अलग व्यक्ति जो है अपने पसंद के अकॉर्डिंग अलग अलग काम कर सकते हैं, अलग अलग उनकी लाइकिंग हो सकती है, अलग अलग एक्शन ले सकते हैं, ये इसका मीनिंग होता है, ठीक है। अब आ जाइए, चले हम लोग मीनिंग की तरफ। तो इसका मीनिंग अप होगा क्या, अप का मतलब ऊपर नहीं होगा। स्ट्रेट, स्ट्रेट मतलब सीधा प्रत्यक्ष नहीं होगा। इन डिफरेंट डायरेक्शन, अलग अलग डायरेक्शन में, ठीक है, ये हो सकता है। डाउन का मतलब नीचे, ये भी नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए क्या है, अगला क्वेश्चन फिर है choose the correct tense form. Tense में हम लोग पढ़ते क्या है भाई, सबसे पहले ये हम लोगों को पता ही नहीं है आज तक, हम में से मैक्सिमम लोगों को ये पता नहीं है कि टेंस में हम लोग पढ़ते क्या है। देखिए वर्ब जो होता है, वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं, सबसे ज़्यादा हम लोग यूज़ करते हैं वर्ब का first form, second form, third form, fourth form क्या होता है भाई, तो यही फोर्थ फॉर्म होता है आपका आईएनजी वाला फॉर्म, ठीक है। और ये फिफ्थ फॉर्म क्या होता है, तो फिफ्थ फॉर्म होता है जिसमें हम लोग यूज़ करते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस ऐड करके, इसी को कहते हैं हम लोग वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ठीक है। तो ये जो वर्ब के पांच फॉर्म है, पूरे के पूरे इस टेंस टॉपिक में आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ना होता है फॉर्म्स ऑफ वर्ब। क्या पढ़ना होता है, फॉर्म्स ऑफ वर्ब आपको पढ़ना होता है, ठीक है। चलिए अब आगे आते हैं यहाँ पे, Nanny dies last week, Nanny dies last week. यहाँ पे देखिए प्रिंटिंग में थोड़ा सा एरर है, ये डाइज नहीं होगा, ये होगा डाइड, ठीक है। क्योंकि लास्ट वीक, देखिए इसका एक रूल है कि यदि किसी भी वाक्य में कोई भी भूतकाल सूचक शब्द लगा हो, यदि किसी भी वाक्य में कोई भी भूतकाल सूचक शब्द लगा हुआ हो, तो उस वाक्य को हम लोग रखते हैं पास्ट एंड डिफरेंट में। कहाँ रखते हैं, पास्ट एंड डिफरेंट में रखते हैं। और पास्ट एंड डिफरेंट का मतलब होता है कि हम लोग वहाँ पे यूज़ करते हैं वर्ब का सेकेंड फॉर्म। कौन सा फॉर्म यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे यूज़ करेंगे वर्ब का सेकेंड फॉर्म, ठीक है। इसलिए यहाँ पे डाइज नहीं होगा, यहाँ पे होगा डाइड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। She dash from cancer for some time. अब यहाँ पे देखिए हम लोगों को इंडिकेशन दिया हुआ है कि क्या यूज़ करना है, तो हम लोगों को यूज़ करना है सफ़र, ठीक है। अब सफ़र का कौन सा फॉर्म हम लोग यूज़ करेंगे भाई, ठीक है, जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये सम टाइम, यहाँ पे टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है और टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ क्या लगा हुआ है, फॉर लगा हुआ है। तो आप जरा ध्यान दीजिए, किसी भी कंटिन्यूअस, किसी भी कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिर्फ और सिर्फ टाइम इंडिकेटिंग वर्ड का ही डिफरेंस होता है, इनके अलावा और वहाँ कोई डिफरेंस नहीं होता। जैसे सबसे बढ़िया एग्जाम्पल लीजिए, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, I am teaching you, ठीक है, ये कहाँ है, ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। लेकिन जैसे ही इसी वाक्य में हम इंक्लूड कर दें कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड, जैसे इसी में हम आपसे कहें कि मैं आपको आधे घंटे से इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, जैसे ही आधा घंटा क्या टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, और जैसे ही ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इसमें इंक्लूड हो जाएगा, अब यही वाक्य चला जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस से प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इन द सेम वे यहाँ पे क्या होता है, इसको जरा ध्यान दीजिए। चूंकि ये वाक्य किस में है, पास्ट में, ये किस में है, पास्ट में है, तो ये भी कहाँ जाएगा, पास्ट में जाएगा। अब चूंकि इसमें ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इंक्लूड है, इसलिए ये पास्ट कंटिन्यूअस में ना जा करके ये चला जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। कहाँ जाना चाहिए, इसको जाना चाहिए पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में। अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो हम लोग यूज़ करते हैं हैड, फिर क्या यूज़ करते हैं, बिन यूज़ करते हैं, और क्या यूज़ करते हैं, तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज़ करते हैं, आईएनजी फॉर्म यूज़ करते हैं। अब आइए चलते हैं ऑप्शन की तरफ। देखिए ऑप्शन में यहाँ पे एक ही ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हैड बीन सफरिंग, और कोई है ही नहीं। ये सफर्स क्या है, ये वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है, ये प्रेजेंट में होता है, लगेगा नहीं। सफरिंग है और यहाँ पे इज सफरिंग है, तो यहाँ पे प्रेजेंट वाला आएगा नहीं, इसलिए ये होगा नहीं, और इसका अपना कोई टेंस है नहीं, ठीक है, क्योंकि इसमें हेल्पिंग वर्ब मिसिंग है। बात समझ में आई। चलिए अब टेंस आप जो पकड़ना सीखते हैं, टेंस कहाँ से पकड़ना सीखते हैं, तो वो होता है उस वर्ब से जो सब्जेक्ट के साथ डायरेक्टली अटैच होता है। यानी कि ये जो वर्ब के फॉर्म्स होते हैं, ये जो वर्ब के अलग अलग फॉर्म्स होते हैं, इन्हीं के आधार पे आपका टेंस डिसाइड होता है। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आई। तो उसकी बात हम लोग अलग से करेंगे अपने इंडिविजुअल क्लास में, जहाँ पे हम लोग अलग से एक एक चीज़ को अलग अलग करके पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करें, select the appropriate modal for the expression given. यहाँ पे जो सेंटेंस गिवन है इसके लिए फिर से हमें क्या करना है, हमें मॉडल वर्ब का प्रयोग करना है। अब जरा यहाँ पे देखिए किस काम के लिए, तो धमकी देने के लिए। भाई थ्रेट का मतलब क्या होता है, धमकी देना या धमकाना, ठीक है। आ जाइए इसके लिए हम यूज़ करें, तो मे का यूज़ करते हैं पॉसिबिलिटी के लिए, ये कैंसिल हो गया। कैन का यूज़ करते हैं हम लोग एबिलिटी बताने के लिए, ये कैंसिल हो गया।
ऑट के साथ टू आता है और ऑट टू का प्रयोग किया जाता है मोरल रिस्पॉन्स को बताने के लिए, मोरलिटी को एक्सप्रेस करने के लिए, नैतिकता को बताने के लिए, तो ये भी कैंसिल हो गया। अब देखिए आपने पढ़ा है बचपन से कि ये जो आई और वी होता है इसके साथ सामान्य तौर पे हम लोग यूज़ करते हैं सेल का, हाँ या ना, और रिमेनिंग्स के साथ बाकी सभी के साथ हम लोग यूज़ करते हैं विल का। ये सामान्य तौर पे ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। लेकिन यदि किसी को धमकाना हो या किसी काम को इम्फेटिक बनाना हो कि ये अवश्य होगा, ये अवश्य होकर ही रहेगा, मैं ऐसा करूँगा ही करूँगा, इस तरीके की बात जब भी कभी आपको बतानी हो तो फिर यहाँ पे आपको बताया जाता है कि ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग इस फर्स्ट पर्सन के साथ लगाते हैं विल। क्या लगाते हैं? इस फर्स्ट पर्सन के साथ यहाँ पे लगाते हैं विल, और इस सेकंड पर्सन के साथ यहाँ पे हम लोग लगाते हैं सेल। क्या लगाते हैं? यहाँ पे हम लोग लगाते हैं सेल। ऐसा आपने पढ़ा होगा, ठीक है, बात समझ में आ गई। और चूंकि इसमें दूसरा कोई ऑप्शन भी हम लोगों के पास नहीं है, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा इस क्वेश्चन में सेल। तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? करेक्ट आंसर हमारा बनेगा सेल। ठीक है दोस्तों, डाउट क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, choose the correct option for the following. इसमें क्या करना है, हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। ये दरअसल क्वेश्चन है काहे का, तो ये क्वेश्चन है ओ डब्ल्यू एस का, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। जरा ध्यान दीजिए क्वेश्चन क्या है, an instrument for detecting earthquake is, मतलब एक ऐसा यंत्र, एक ऐसा मशीन, एक ऐसा टूल जिसका यूज हम लोग करते हैं अर्थक्वेक का पता लगाने के लिए। अब जरा ध्यान दीजिए, अर्थक्वेक का जो तीव्रता होता है उसको मापने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं। आ जाइए यहाँ देखिए, फैटो फैथोमीटर। ये जो फैथोमीटर है इसका प्रयोग करते हैं हम लोग गहराई मापने के लिए। किसका मापने के लिए? तो गहराई मापने के लिए यूज करते हैं हम लोग फैथोमीटर। अब ये लिथोस्कोप क्या होता है भाई? तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है क्रिस्टल्स का। किसका? क्रिस्टल्स का, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ क्रिस्टल्स, ठीक है। तो जो क्रिस्टल होता है उसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम लोग मापते हैं, जैसे प्रिज्म आपने पढ़ा था स्कूल में, ठीक है, तो प्रिज्म आप जो पढ़े थे, ठीक है, तो वो भी क्या था, वो भी एक प्रकार का क्रिस्टल था। तो ये जो क्रिस्टल होता है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मेजर करने के लिए हम लोग यूज करते हैं लिथोस्कोप का, ठीक है। अब ये सिस्मोग्राफ से क्या करते हैं भाई, इसका यूज करते हैं हम लोग किसको मापने के लिए, तो अर्थक्वेक को मापने के लिए। ये कार्डियोग्राफ क्या होता है, जरा ध्यान दीजिए, आप यदि कभी हार्ट हॉस्पिटल में गए हो, ठीक है, या आपने कभी ईसीजी रिपोर्ट देखा हो, या कभी फिल्मों में आप देखे होंगे कि किसी पेशेंट का जो एक मशीन ऐसे मॉनिटर लगा होता है और इस पर आप देखेंगे इस तरीके से ऐसे कुछ ब्लिंक करता हुआ नजर आता है, कुछ ऊपर कुछ नीचे। या इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल दिखाते हैं, ऐसे एक लाइन होता है, इस लाइन के ऊपर ऐसे ऐसे कभी ग्राफ बनता है, ऐसे भागता हुआ कभी नीचे चला जाता है, ठीक है। ये क्या होता है भाई, तो जो हार्ट बीट होता है आपका, इसको मापने का मतलब आपके हार्ट में जो ब्लड जा रहा है उसको मेज़र करने का जो यंत्र होता है या जो स्क्रीन होता है उस पर इस तरीके की चीज़ें आपको दिखाई पड़ती है, ठीक है। तो ऐसे भी कार्डियो का मतलब होता है हार्ट, तो ये हार्ट से रिलेटेड वर्ड है, ठीक है, और इसका अर्थ कोई से कोई वास्ता नहीं होता। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में देखिए, अगला क्वेश्चन क्या, choose the correct meaning of the underline word. यहाँ पे ये जो अंडरलाइन वर्ड है इसका हमें मीनिंग चाहिए। अब ये है क्या, ये भी एक इडियम्स एंड फ्रेजेस है, ये भी इडियम्स एंड फ्रेजेस है। अब इसका मीनिंग क्या होता है, ईच टू their own, मतलब प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने मन के अकॉर्डिंग काम कर सकता है, ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने लाइकिंग के अकॉर्डिंग काम कर सकता है। ये वही बात है जो एक और अभी थोड़ी देर पहले हम लोग इडियम एंड फ्रेजेस पढ़े थे, इसका उसका दोनों का मीनिंग करीब करीब सेम है, ठीक है। अब आ जाइए रिलेटेड ऑप्शन हम लोग ढूंढे। Every one has different opinion हो सकता है भाई, ठीक है। Every one has similar opinion, यहाँ सिमिलर तो ये दिखाएगा नहीं, सिमिलरिटी दिखाएगा नहीं, इसलिए ये कैंसिल हो गया। Each and all are same, यहाँ पे फिर ये यूनिनिमस टाइप का बात करने लगा, यूनिनिमस यानी सर्वसम्मति वाली बात करने लगा। ईच वन लाइक्स फुटबॉल, ये भी नहीं होगा, तो हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर ए बनेगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को देखें, चूज द करेक्ट ऑप्शन. यहाँ पे हमें करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Immediately after the operation he could see nothing, वो कुछ नहीं देख सका भाई। ऑपरेशन के तुरंत बाद वो क्या देख सका, कुछ नहीं देख सका, कुछ नहीं देख सका। यहाँ पे देखिए वेग, वेग का मतलब क्या होता है, अस्पष्ट, नॉट क्लियर, धुंधला, शैडो मतलब धुंधला धुंधला उसको जो है वो चीज़ें दिखाई दे रही थी, अस्पष्ट तौर पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे देखिए as long as, as long as का मतलब क्या होता है, ये होता है जबकि, ठीक है, क्या होता है, जबकि। अब ये जबकि मतलब वाइल वाला नहीं है, जब तक कि, इसका करेक्ट मीनिंग होता है। इसका करेक्ट मीनिंग क्या होता है भाई, तो करेक्ट मीनिंग होता है जब तक कि, जब तक कि, जब तक कि, ठीक है। हाउएवर हालांकि, हाउएवर हालांकि, ठीक है, बट के सिवाय, के अतिरिक्त को छोड़कर, के सिवाय, के सिवाय, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, के अतिरिक्त को छोड़कर, ये इसका मीनिंग होता है, को छोड़कर, ये इसका मीनिंग होता है। और कंजक्शन के रूप में इसका मीनिंग क्या होता है? कंजक्शन के रूप में इसका मीनिंग होता है लेकिन, ठीक है। तो ये जब मीनिंग आता है तो ये काम करता है कंजक्शन का, ठीक है। और ये जब इसका मीनिंग आता है, जब इसका ये मीनिंग होता है तो यही काम करता है प्रीपोजिशन का। किसका काम करता है? तो इस मीनिंग में ये काम करता है प्रीपोजिशन का, ठीक है। अब not with standing, not with standing के सिवाय के बजाय, ठीक है, के बजाय, के बावजूद, ठीक है, के बावजूद, ऐसा इसका मीनिंग होता है। अब आप आ जाइए, ये जो व्यक्ति था ये कुछ और नहीं देख सका सिवाय, सिवाय धुंधले शैडो को छोड़ के और कुछ ये नहीं देख सका। तो के अतिरिक्त, के सिवाय के सेंस में इसका प्रयोग हो रहा है, यानी कि यहाँ पे एक ही वर्ड हमारा आंसर हो सकता है। कौन सा होगा? तो वो होगा हमारा बट। क्या बनेगा? बट बनेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पे फिर से हम लोगों को क्या चाहिए? तो हमें चाहिए फ्रेजल वर्ब। क्या चाहिए? फ्रेजल वर्ब। किसके बदले चाहिए? कोप विथ। कोप विथ क्या होता है भाई? सफलतापूर्वक किसी कठिन परिस्थिति का सामना करना, उसको सहन करना, बर्दाश्त करना, उसे स्ट्रगल करके उससे बाहर निकल जाना, ये इसका करेक्ट मीनिंग होता है, ठीक है। अब जरा देखिए इस सेंस में हम लोग क्या कर सकते हैं। ऐसा यदि कहीं भी आपको कोई भी फ्रेजल वर्ब मिले, ईडियम एंड फ्रेजेस मिले, ठीक है, तो ऐसे शब्द का मीनिंग निकालने के लिए इसके लिए दूसरा ऑप्शन भी होता है। यदि आपको इसका मीनिंग पता नहीं हो तो इसका मीनिंग सेंटेंस के सेंस के अकॉर्डिंग भी निकलता है। जैसे यहाँ पे आइए पढ़ते हैं हम लोग, आई डोंट नो, मैं नहीं जानता, how we are going to cope with the old during, with the old during winters. यहाँ पे ओल्ड नहीं होगा, कोल्ड होना चाहिए। Cope with the cold during winters मतलब विंटर के दौरान, सर्दियों के मौसम में हम लोग कैसे ठंड को सहन करेंगे, बर्दाश्त करेंगे, कैसे उससे निपटेंगे, ये मुझे पता नहीं है, ये मैं नहीं जानता, ठीक है। तो उससे कैसे निपटेंगे, उससे कैसे सफलतापूर्वक बाहर निकलेंगे, कैसे उसका सामना करेंगे, कैसे उसको बियर करेंगे, बर्दाश्त करेंगे, इस प्रकार का सेंस यहाँ पे निकल रहा है। अब आ जाइए make up for. Make up for क्या होता है भाई? तो मेकअप फॉर मतलब जो पहले कमी हो गई, गलती हो गई, अब उसकी भरपाई करना, ठीक है। ये पुट अप विथ, ये होता है टॉलरेट, होता है बर्दाश्त करना। क्या होता है? Tolerate. Put down, put down क्या होता है भाई? तो नीचा दिखाना, किसी को नीचा दिखाना, तुम इन्फीरियर हो, ऐसा। सेटअप क्या होता है? स्थापित करना, बनाए रखना, मेंटेन करना, ठीक है। अब आ जाइए तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आएगा? सहन करना, बर्दाश्त करना से संबंधित एक ही ऑप्शन है, और ऑप्शन है पुट अप विथ। क्या है? पुट अप विथ, सहन करना, बर्दाश्त करना, टॉलरेट करना। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, ये फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। इसमें हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे देखिए footpath until they came to the bridge, जब तक ब्रिज के पास नहीं आए तब तक वो लोग क्या किए, जो फुटपाथ था उसके साथ साथ चलते रहे। अब जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे प्रीपोजिशन क्या दिखाई दे रहा है, इनटू। इनटू का प्रयोग कब करते हैं, जब आपका अवस्था परिवर्तन दिखाना हो। क्या दिखाना हो, अवस्था परिवर्तन दिखाना हो, स्टेट में चेंज आपको दिखाना हो तो यूज करते हैं इनटू, ठीक है। यहाँ देखिए सेंस, सेंस का प्रयोग हम लोग प्रीपोजिशन के रूप में कहाँ करते हैं, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ करते हैं, ठीक है। अलोंग का प्रयोग हम लोग कहाँ करते हैं भाई, तो अलोंग में सबसे पहले आप इस ए को भूल जाइए, ए को भूल गए तो क्या मिला, लॉन्ग, यानी लंबाई के अकॉर्डिंग आपको कहीं भी सेंस एक्सप्रेस करना हो तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग वर्ड यूज़ करेंगे, प्रीपोजिशन के रूप में हम लोग वर्ड यूज़ करते हैं अलोंग। क्या यूज़ करते हैं, अलोंग। जैसे हम लोग सड़कों पे चलते हैं, ठीक है, तो सड़क पे चलते हैं उसके लंबाई के अकॉर्डिंग की चौड़ाई के अकॉर्डिंग, जाहिर सी बात है भाई चलेंगे लंबाई के अकॉर्डिंग, तो यूज़ करते हैं अलोंग, ठीक है। अब इनका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इनका प्रयोग टाइम को बताने के लिए करते हैं, इनका प्रयोग अवस्था को बताने के लिए भी करते हैं, इनका प्रयोग छोटे शहरों या स्थानों के साथ भी करते हैं, इनका प्रयोग किसी बंदगिरी आकृति के अंदर होने का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, क्वेश्चन का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, जिसमें लिखा था अलोंग। क्या लिखा था, अलोंग लिखा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए चूज द करेक्ट टेंस। यहाँ पे हमें टेंस का प्रयोग करना है, जरा ध्यान दीजिए। May car for the third time, ठीक है, मतलब ये जो कार था ये थर्ड टाइम कुछ हो गया भाई, क्या हो गया या हो सकता है, क्या हो सकता है, सिंस आई गॉट इट. अब यहाँ पे देखिए आपको वर्ड यूज करना है ब्रेक डाउन, ठीक है। अब ये जो कार है ये तीसरी बार जब से खरीदा हूँ, जब से खरीदे हैं, जब से इसको हम लाए हैं तब से। अब ये गॉट क्या है, ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, यानी कि ये कहाँ चला गया, ये चला गया पास्ट में, ये कहाँ चला गया, पास्ट में, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाइए, तो तब से अब तक ये तीन बार खराब हो चुका है, यहाँ पे ऐसा कुछ सेंस एक्सप्रेस करने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। अब आ जाइए, तो ब्रेक डाउन ये कहाँ है, प्रेजेंट में, ये ब्रेक कहाँ है, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो ये प्रेजेंट हो गया, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। हैड ब्रोकन मतलब टूट गया, तो टूटने वाला होगा नहीं। अब वाज ब्रोक डाउन मतलब खराब कर दिया गया, ऐसा नहीं होगा। अब यहाँ देखिए हैज़ ब्रोकन डाउन, तब से अब तक ये तीन बार खराब हो चुका है, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आई। तो यहाँ पे हमें लगता है कि मे की जगह होना चाहिए था my, my car has broken down. Broke down, जरा ध्यान दीजिए, ये जो ब्रेक डाउन लिखा हुआ है, ये जो ब्रेक डाउन है ये एक क्या है, तो ये एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब क्या होता है, किसी मशीन का काम करना बंद कर देना, किसी मशीन का खराब हो जाना, ठीक है, ये इसका मीनिंग होता है। तो अब इसका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, जब से खरीदे हैं तब से अब तक ये तीन बार खराब हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से अगले क्वेश्चन में चलते हैं।
अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, choose the part of the sentence which is incorrect. इसमें हम लोगों को फिर बताना है कि वो कौन सा पार्ट है जिसमें ग्रामर की गलती है। अब जरा ध्यान दीजिए, जेम्स क्या है भाई, तो प्रॉपर नाउन है, चूंकि ये प्रॉपर नाउन है इसलिए रहेगा सिंगुलर, वर्ब लेगा सिंगुलर। तो यहाँ पे देखिए वर्ब सिंगुलर है, यहाँ तक का पार्ट करेक्ट है। अब ये देखिए जो बीजी है, जैसे कि आज ही इसी वीडियो सेशन में हमने आपको थोड़ी देर पहले एक वर्ड बताया था, ये वर्थ। वर्थ के बाद क्या आता है भाई, तो वर्थ के बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म आता है, आईएनजी फॉर्म आता है, ये हमने आपको बताया। ये कहाँ से आया, तो ये रूल था जीरंड का। इन द सेम वे जीरंड का ही रूल है कि जो बीजी वर्ड है, बीजी के बाद यदि कोई वर्ब आए, बीजी के बाद यदि कोई वर्ब आए तो उसको भी रखते हैं हम लोग फोर्थ फॉर्म में, दैट इज आईएनजी फॉर्म में रखते हैं। कौन से फॉर्म में रखते हैं, आईएनजी फॉर्म में। ये भी कहाँ का रूल है, तो ये रूल भी है, ये कॉन्सेप्ट भी आपके जीरंड का ही, किसका, जीरंड का है, ठीक है। अब आ जाइए, तो ये जो बीजी है यहाँ तक का पार्ट तो करेक्ट है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है, ठीक है। अब ये देखिए ये जो टू प्रिपेयर है इसके जगह हमें क्या यूज़ करना होगा, तो इसके जगह हमें वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज़ करना होगा, दैट इज हम लोगों को यूज़ करना होगा प्रिपेयरिंग। क्या यूज़ करना होगा, प्रिपेयरिंग का यूज़ करना होगा। बात समझ में आ गई दोस्तों, किसका यूज़ करना होगा, तो प्रिपेयरिंग का यूज़ करना होगा। तो अब इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी। क्यों, क्योंकि एरर इस वाले पार्ट में टू प्रिपेयर के स्थान पे हमें लिखना होगा प्रिपेयरिंग, ठीक है, तो सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन है choose the correct option to fill the blank, ठीक है। खाली स्थान को भरने के लिए हमें यहाँ पे अप्रोप्रिएट वर्ड का प्रयोग करना है। अब देखिए ये बिहाइंड क्या होता है, तो बिहाइंड क्या होता है भाई, तो ये होता है प्रीपोजिशन। क्या होता है, प्रीपोजिशन। अब जरा ध्यान दीजिए, ये भी प्रीपोजिशन और यहाँ भी आप डालिएगा प्रीपोजिशन, ठीक है। बिहाइंड का दूसरा मीनिंग क्या होता है भाई, तो ये तो पार्ट्स ऑफ स्पीच हो गया। बिहाइंड का मीनिंग क्या होता है, बिहाइंड का मीनिंग होता है के पीछे, ठीक है। क्या होता है, के पीछे। दूसरा बिटवीन का मीनिंग क्या होता है, के बीच में, दो लोगों के बीच में बताना हो या इस प्रकार का सेंस एक्सप्रेस करना हो तो हम लोग यूज करते हैं बिटवीन का। एंड क्या है, कंजक्शन है। एक्सेप्ट क्या होता है भाई, तो अभी थोड़ी देर पहले हम आपको बताए थे बट, बट का मीनिंग क्या बताए थे, के सिवाय के अतिरिक्त को छोड़कर, के सिवाय के अतिरिक्त को छोड़कर, ये मीनिंग होता है इसका, ठीक है। तो बट इक्वल टू एक्सेप्ट क्या हो गया यहाँ पे, यहाँ पे हो गया बट इक्वल टू एक्सेप्ट। इस सेंस में इन दोनों का मीनिंग क्या होता है, इन दोनों का मीनिंग सेम होता है। क्या होता है, के अतिरिक्त के सिवाय को छोड़कर, ठीक है। चलिए अब आ जाइए सेंटेंस का जरा मीनिंग पढ़ लें। द रूम वॉज एम्प्टी, जो रूम था वो खाली था। For a chair in the corner, for a chair in the corner मतलब जो रूम था उस रूम में कुछ नहीं था, सिर्फ और सिर्फ एक चेयर रूम में पड़ा हुआ था। मतलब हम दूसरे तरीके से कह सकते हैं कि इस रूम में, जिस किसी भी रूम की चर्चा की जा रही है उस रूम में चेयर के सिवाय, चेयर के अतिरिक्त चेयर को छोड़कर और कुछ भी नहीं था। सेंस कुछ ऐसा निकल रहा है। अब ऐसा सेंस निकल रहा है तो या तो यहाँ पे हम बट का प्रयोग कर लेते हैं, लेकिन बट ऑप्शन में है नहीं, तो बट का दूसरा सिनोनिम्स हम लोगों को गिवन है। क्या सिनोनिम्स है, यहाँ पे गिवन है एक्सेप्ट, तो ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर। अब चलते हैं इस क्वेश्चन के बाद आज के इस अगले क्वेश्चन में हम लोग select the appropriate preposition to fill in the blanks. यहाँ पे हम लोगों को अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन का प्रयोग करना है। द प्रोग्राम, जो भी कार्यक्रम था, ठीक है, वॉज ब्रॉडकास्ट। ये देखिए, ये जो ब्रॉडकास्ट है यहाँ पर भी हम में से बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होता है। क्यों दिक्कत होता है? हम लोगों का एक आदत है, ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है ना, इसमें हम लोग ईडी लगा के इसी का सेकंड फॉर्म, इसी का थर्ड फॉर्म बनाते हैं, हाँ या ना। तो ये कॉमन आदत बना हुआ है हम लोगों का कि ऐसा हम लोग करते हैं। और in the same way broadcast का थर्ड फॉर्म लिखना हो तो हमें से बहुत सारे लोग लिख जाते हैं ब्रॉडकास्टेड, जबकि आपको पता होना चाहिए ये जो ब्रॉडकास्ट है उसका फर्स्ट फॉर्म और इसका थर्ड फॉर्म दोनों क्या होता है, दोनों सेम होता है। क्या होता है? दोनों सेम होता है, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं होता, ठीक है। अब आ जाइए, तो ये जो प्रोग्राम था इसमें देखिए यहाँ पे आपको वॉज वर का प्रयोग भी मिला है और इसके पहले के वीडियोस में भी हमने आपको बताया है कि ये जो इज एम आर होता है, क्या होता है, इज एम आर, इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म मिले तो सेंटेंस पैसिव में है। वॉज वर हो, वॉज वर हो, इसके साथ भी वर्ब का थर्ड फॉर्म मिले तो सेंटेंस पैसिव में होता है। या फिर इसी के साथ हमने आपको बताया था कि ये बी हो, ये बिंग हो या ये बिन हो, इन तीनों में से कोई हो तो इनके साथ भी वर्ब का थर्ड फॉर्म आए तो ये पैसिव होता है। तो ये तीन और ये दो पाँच और ये तीन आठ, इन आठों में से किसी के साथ यदि आपको कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो सेंटेंस होता है पैसिव में। क्या होता है? पैसिव में होता है। तो ये कहाँ चला गया? ये पूरा का पूरा चला गया पैसिव में, ठीक। अब यहाँ जाइए, ब्रॉडकास्ट किया गया, गया कहाँ? पूरे वर्ल्ड में, पूरे के पूरे दुनिया भर में इस न्यूज़ को क्या किया गया, प्रोग्राम को क्या किया गया, ब्रॉडकास्ट कर दिया गया, प्रसारित कर दिया गया, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे इन, इनका प्रयोग करते हैं किसी निश्चित सीमा रेखा के अंदर होने का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए, ठीक है। ऑफ का प्रयोग करते हैं हम लोग नेगेटिव सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए या डिस्टेंस को बताने के लिए। ऑन टू का प्रयोग कहाँ करते हैं? ऑन टू का प्रयोग करते हैं किसी निश्चित जगह पर, किसी निश्चित जगह पर, चाहे वो नीचे से ऊपर हो या ऊपर से नीचे हो, कहीं से आकर किसी एक स्थान पर रखे जाने, रुक जाने के सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए। एक क्रॉस का प्रयोग कब करते हैं हम लोग? एक क्रॉस का प्रयोग हम लोग तब करते हैं ऐसे सेंस को बताने के लिए करते हैं, जैसे क्रॉस द फॉरेस्ट माने पूरे जंगल में, एक क्रॉस द नेशन पूरे देश में, ठीक है, एक क्रॉस द वर्ल्ड पूरे दुनिया भर में। तो यहाँ पे देखिए ये जो प्रोग्राम था उसको कहाँ प्रसारित किया गया? पूरे दुनिया भर में प्रसारित कर दिया गया। इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी बनेगा। तो आज के वीडियो सेशन में हम लोगों के पास इतने ही क्वेश्चन थे। आशा करते हैं कि इन सारे वीडियो सीरीज से आपको इंग्लिश में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा।
और ये सारे के सारे वीडियो जितने भी हम लोगों ने अपने चैनल पे आपको देने का प्रयास किया है, इन सबों के माध्यम से आपको अपने आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी बेनिफिट हो। इसी आशा के साथ आज के अपने इस वीडियो सेशन को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।